परचम आइएम पूजञ आज हम डिस्कॉस करेंगे जियोग्राफिस सीरीज में अपना नेक्स टॉपिक इंडस रिवर सिस्टम के बारे में हम इंडस रिवर उसकी trainitris के बारे में बात करेंगे इन trainitris पे left की कौन सी है, right tributaries कौन सी है, जहां से exam में question होता है, हम उनके बारे में discuss करेंगे साथी साथ इन नदियों पे कौन कौन से dam बने हुए है, वो भी हम इसी वीडियो में देखेंगे और इन rivers के किनारे, कौन से important शहर या city situated है, वो भी हम आज के वीडियो में देखेंगे तो एक छोटा सा वीडियो है, लेकिन बहुत useful है, एक ही वीडियो में आपको बहुत सारी चीज़े cover हो जाएंगे तो वीडियो को last तक देखना है, last में एक question होगा, question of the day, जिसका answer आप हमको comment section में देएंगे और सही answer भी मैं आपको comment पे reply कर दूँगी, ठीक है, तो आज हम बात करेंगे इंडस river system के बारे में इंडस को सिंदु नदी के नाम से भी जाना जाता है, basically इसी इंडस के नाम पे भारत को इंडिया के नाम से जाना जाता है जो फार्सी अरबी लोग हुआ करते थे, वो शा को हा बोला करते थे, तो सिंदु से हिंदु आया, हिंदु से हिंदुस्तान आया तो इस river का major contribution आप बोल सकते हैं हमारे भारत के नाम करन पर, ठीक है, तो यहाँ पर हम बात करेंगे इंडस river system के बारे में अगर मैं आपको थोड़ा सा बताऊं, आपने जितनी भी पुराने civilization देखी होंगी, चाहे वो मोहन जोदरो की civilization हो, मैसोपोटामिया की civilization हो, यह ना तो हर एक civilization आपको river के किनारे ही मिलेंगी, उसके दो reason होते हैं, तो नदियों के किनारे बहुत सारे animals आते हैं, पानी पीने क तो नदियों के किनारे fresh water होता है, नदियों के किनारे जो है वो जानवर आते हैं, animals आते हैं, पानी पीने के लिए तो शिकार के लिए खाना आपको मिल जाता है, इसके अलावा वहां की जो मिट्टी होती है, वो eligible soil होती है, fertile होती है, जिससे आपको farming करने में भी आसानी होती है, इसलिए आपको पुरानी जो civilization देखने को मिलती है, वो किसी river system के किनारे ही देखने को मिलती है, तो हमारे जो Indus Valley civilization है, Mohanjodaro, Harappa, ये सभी आपको कहां मिलेंगी, Indus River उसके tributary के किनारे ही आपको ये civilization देखने को मिलेंगी, तो Indus River की अगर हम बात करें, तो आप देखें लेह वाले reason में flow होते हुए ये पाकिस्तान जाती है, पाकिस्तान में कराची के पास Arabian Sea में जाके मिल जाती है, तो ये आत्रा होती Indus River की, कहां से शुरू होगी, तिबद की मानसरोबर से, उसके बाद भारत में entry, भारत के बाद पाकिस्तान में entry, और पाकिस्तान के बाद आपको कहां मिलेगी Arabian Sea में, क्योंकि नदियों का destination ही क्या होता है, कि वो समुद्र में at the end मिलेंगी ही मिलेंगी, ठीक है, Indus River की टोटल लेंथ है वो 2880 km है, लेकिन तो टोटल लेंथ है, तिबद से शुरू होके आपके पाकिस्तान तक, अगर हम केवल भारत में बात करते ह भारत में Indus River की लेंथ 111 4 km देखने को मिलती है, तो भारत से जाने वाली सबसे बड़ी नदी आपकी Indus River हो जाएगी, लेकिन केवल भारत में फिलो होने वाली सबसे बड़ी नदी इंडस नहीं होगी, तब आपको याद रखना होगा कि गंगा रिवर जो है वो भारत में जानने से पहले में दो छोटी सी बाते आपको बताना चाहती हूँ, हमारे पस जो रिवर सिस्टम है या ड्रेनिस सिस्टम है, दो प्रकार की ड्रेनिस सिस्टम आपको भारत में देखने को मिलेंगे, एक वो नदियां जो हिमाले की रीजन से निकलती है, हिमाले रिवर सिस् सिस्टम की जो भी नदियां होती है बारा मासी होती है मतलब पूरे के पूरे बारा महीने इन में पानी होता है सदा नीरा होती है हमेशा इन में पानी अविलिबल होता है पैनेंसुला रिवर सिस्टम की बात करते हैं पैनेंसुला मतलब यह वाला रीजन जहां पर आपको नदिया सूख भी जाती है तो Peninsular River system में पानी जो है वो हमेशे अवेलेबल नहीं रहता ये major difference आपको Himalayan River और Peninsular River में देखने को मिलेगा clear है तो Himalayan River में आपको Indus Ganga और Brahmaputra के drainage system को पढ़ना होता है जबकि Peninsular River को भी हमने river system को दो parts में डिवाइड किया है एक वो नदिया जो Arabian Sea में अपना पानी छोड़ती है और एक वो जो Bay of Bengal में पानी छोड़ती है Arabian Sea में आपको basicly तीन नदिया याद रखनी होती है एक तो नर्मदा, तापी और माही तो नर्मदा, तापी और माही ये नदिया Arabian Sea में जाएंगी इसके अलावा Godavari, Krishna, Mahanadhi, Bhima, Tungbhadra ये सबी नदियां जो है वो आपको कहा मिलेंगी Bay of Bengal की तरफ जाते हुई दिखाए देंगी अब हर शीज के कुछ ना कुछ exceptions तो होते ही हैं तो वैसे ही Peninsular River सिस्टम में एक रिवर है जिसका नाम है Kaveri और Kaveri River यहाँ पर exception है, exception कैसे? क्योंकि यह सदा नीरा है, इसमें 12 महीने पानी होता है क्योंकि इसको South West मानसून से भी पानी मिल जाता है और North East मानसून से भी पानी मिल जाता है तो दोनों मांसून से इसको पानी मिल जाता है इसलिए काविरी नदी पे हमेशा पानी रहता है तो ये कुछ बाते हैं आपको river system के बारे में पता होना चाहिए तो हम बात कर रहे हमालियन river system के बारे में जिसमें हम अपनी पहली नदी Indus River के बारे में आज के वीडियो में देखेंगे जब next वीडियो आएगा तो हम Ganga River सिस्टम के बारे में बात कर लेंगे So start करेंगे हम यहाँ पे Indus River सिस्टम के बारे में लेकिन उसके पहले मैं आपको छोटी सी information और दे देती हूँ कि पर्शम के टीम ने आप लोगों के लिए SSE course launch किया है SSE GA course जिसमें Polity, Geography, History, Economy, Science और Static GK with PYQ और MCQ के साथ cover कर आया गया है इनकी PDF भी अविलेबल है तो आप पर्शम के application में जाके इस course में enroll कर सकते हैं साधे साथ अगर आप चाहें तो individual courses को भी purchase कर सकते हैं अगर आपको Geography अकेले का course purchase करना है तो वो भी आपको पर्शम के application पर अविलेबल हो जाएगा Yearbook of 2021 Current of Years भी आच चोकी है ये भी पर्शम के application पर है ठीक है, सो स्टार्ट करते हैं हम अपनी Indus River के साथ Indus River जो है हाला कि सबसे बड़ा river basin अगर हम बात करते हैं Nile River सबसे बड़ी है, Volume के हिसाब से Amazon River सबसे बड़ी है लेकिन Indus River का भी नाम बड़ी नदियों में आता है इसका भी river basin बहुत बड़ा है ये नदी जो है सिंदु नदी ये चाइना के तिबबत रीजन से निकलती हुई इंडिया जाती है और इंडिया के बाद पाकिस्तान जाके Arabian Sea में पानी को छोड़ती है Indus River को कुछ और नामों से भी जाना जाता है इसको सिंगी खंबाई के नाम से जानते है और या फिर इसको लाइन्स माउथ के नाम से भी Indus River को जाना जाता है जाना जाता है अब इंड़स रिवर के बारे में देखते हैं तो इंड़स रिवर कहां से निकलती है तो इंड़स रिवर जो आपका कैलास मानसरोवर का तिबबत का रीजन है वहाँ पे बोखर्चू के पास से लगबख 4000 एल्टीट्यूट से ये नदी निकलती है कैलास माउंटेन रेंज से नियर मानसरोवर लेग वहाँ से ये निकलती हुई भारत में एंटर कर दी है भारत में एंटर करने के बाद ये आपको जो आपकी ट्रांस हिमाले की रेंजिस हैं कारा कोरम और लद्दाक रेंजिस उनके पास से निकलती हुई आंगे वरती मतलब मोस्ट लिए लद्दाक रेंज के पास से उसके पैरलल निकलती है फिर यहीं पर जासकर रिवर जो है वो इंडस से आके मिल जाती है और आपको इसी रिवर के किनारे लेही भी देखने को मिलेगा तो इंडस के किनारे आपको लेही भी देखने को मिलेगा यहां से क्या जुड़ गई? जासकर रिवर भी इससे जुड़ गई फिर यहाँ पर पाकिस्तान और अफगानिस्तान से भी कुछ नदियां आती है और इंडस में मिलती है जैसे कि आप शियोख हो गई गिलगेत हो गई इसके अलावा काबुल नदी तो काबुल रिवर अफगानिस्तान से आके यहाँ पर किस से मिलती है इंडस रिवर से मिलती है गिलगेत, द्रास ये सभी नदियां जो है वो इंडस में आके मिलती है फिर इंडस रिवर आंगे बढ़ती है और इंडस से पाँच बड़ी नदियां आके मिलती है जिनको हम पंच नद के नाम से जानते हैं जिनके बारे में हम डिसकस करेंगे कौन कौन से है जेलम चिनाव रावी सतलज और व्यास ये सभी नदिया किस से मिलती है इंडस से मिलती है फिर इंडस जो है वो पाकिस्तान में जाके अरेबियन सी से मिल जाती है अरेबियन सी में ये अपना पानी छोड़ देती है ठीक है यहाँ पर काबुल रिवर की बात करत साथे साथ आपको इंडस रिवर में ब्लाइंड इंडस रिवर डॉल्फिन भी देखने को मिलेंगी जो कि एक स्पीसीज है डॉल्फिन की जैसे कि गंगा रिवर पे डॉल्फिन मिलती है वैसे इंडस रिवर में भी आपको डॉल्फिन देखने को मिलेगी क्लियर है पंचनद का मतलब समझ में आया है पाँच बड़ी नदियां कौन-कौन सी हो गए है आपकी पंचनद में तो यहाँ पे जेलम, चिनाव, रावी, व्यास और सतलज यह सबी नदिया जो है वो लेफ्ट बैंक से आकर, लेफ्ट साइट से आकर इंडस में मिलती है तो लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज कौन-कौन सी हो गए यह पंचनद हो गए इसके अलावा सुरू रिवर और जस्कर रिवर भी जो है वो लेफ्ट ट्रिब्यूटरीज है प्रिब्यूटरीज है जो कि लेफ्ट और रइट ट्रिब्यूटरीज है ट्रिब्यूटरीज मतलब Чया होता है, सहायक नदिया Valentine कि बड़ी नदी के साँथ जब चोटी-जचोटी नदियां आकर मिलती सबसे पहले अगर हम बात करते तो जेलम रिवर के बारे में जेलम रिवर जो है वो बैरी नाग मतलब शेशनाग लेक के पास निकलती है इसी जेलम रिवर के किनारे आपको श्री नगर भी देखने को मिलेगा तो जेलम के किनारे क्या है श्री नगर भी आपको सिच्वेट मिल चिनावесь से मिलती है। चिनाव फिर आंगे en desk में मिलेगा और आवे अपना पानी छोड़ेगा। तो जेलमश जिशनावश से मिलती है। उसके पहले ही Paήςतान में झेलम नदीम पर एक डैम बना है जिसका नाम है मंडिचला डैम. तो मंडला डेम जो है वो पाकिस्तान में जेलम रिवर पे है इसके लाव दो और मेजर प्रोजेक्ट जेलम रिवर पे काम कर रहा है जिनका नाम है उरी और तुलबुल प्रोजेक्ट भी जेलम रिवर पे काम कर रहा है यह सारे जो प्रोजेक्ट होते ही हाइड्रो एलेक्ट् होते हैं और multi-purpose होते हैं irrigation में भी इसका use किया जाता है पीने के लिए पानी भी इन से मिलता है तो आपने क्या देखा जेलम जो है जितने भी देखो एक चीज बताते हैं जितने भी नाग नागन वाले चीज़े हैं यह जमू कश्मीर में ही मिलती है और जितने भी ताल तलेया आपको कहां मिलेंगी उत्राखंड में मिलेंगी जैसे नैनी ताल वगेरा और यहां पर बात हो रही है किसकी शेशनाक लेक जेलम निकलती है वहां से बूलर लेक और श्री नगर इसके किनारे है और फिर पाकिस्तान जाके चिनाव से मिलती है और फिर अरेबियंसी तक लिए है चिनाव नदी बिस एक अगmile चन्र दुसरे अगरेंज अपको कहां से मिलेगा और फिर अरेबियंसी में देखने को मिलेगा और फिर अरेबियंसी में देखने को मिलेगा कौन-कौन से, सलाल, बगलिहार, बगलिहार और दुलहस्ती, यह सब भी लिखा हुआ है आँगे स्लाइट्स में, तो सलाल, बगलिहार और दुलहस्ती यह तीनों प्रोजेक्ट आपको चिनाव रिवर पर देखने को मिलेंगे, चिनाव के बाद अगली नदी अगर हम देखते के बाद पहले है पहले वो चिनाफ से मिलेगा और और इंडेस से मिलेगा और इंडस का पाणी जो है वो अरेवियं सी में पहुँच जाएगा रावी नदी पर भी कुछ प्रॉजेक्ट काम कर रहे है जैसे कि ठीन प्रॉजेक्ट ठीन बिलेजह में इसके अलावर रजीत सागर प्रोजेक्ट जो है चमीरा प्रोजेक्ट जो है वो सभी आपको रावी नदी के तठ पर ही देखने को मिलेंगे रावी के बाद अगली जो नदी आती है वो है आपकी व्यास रिवर तो व्यास रिवर के बारे में खास बात ये है कि जो हमारी पंच नद है ना जो पांच नदियां है केवल एक नदी है इस पंच नद की व्यास रिवर जो पाकिस्तान नहीं जाती है ये कॉशन कई बार एक्जाम में पूछा गया है कि पंच नद में से कौन सी नदी है जो पाक और आंगे चलने के बाद आपकी कुलू वैली है कुलू घाटी वह आपको व्यास रिवर के किनारी ही मिलेगी और फिर व्यास रिवर जो है वो सतलज से मिल जाती है जहां पर व्यास और सतलज मिलते है उस जगे को हैरी के बैराज के नाम से जाना जाता है और इस हैरी के बैरा जहां है व्यास रिवर पर situated है इसके बाद आते हैं सतलज रिवर तो यहां पर मैं सतलज और जेलम के बारे में एक बात बता दूँ कि जेलम और सतलज ये दोनों रिवर जो है न वो इंडिया और पाकिस्तान की boundary बनाने का काम भी करते हैं चीक है चलिए सतलज रिवर इन पंच से निकलती है तिब्बत मान सरोबर के पास एक लेक है जिसका नाम है राक्षस ताल उस राक्षस ताल से सतलज रिवर निकलती है फिर ये आंगे बढ़ते हुई भारत में एंटर करती है सिपकीले पास से सतलज रिवर भारत में एंटर करते हुए आंगे बढ़ती है फिर प तो यह कुछ बाते हैं जो हमने डिसकस किया वेके करके हम आप एब डिटेल में डिसकस कर लेते हैं जेलम रिफर की लंबाई लगबग 813 किलोमिटर है जेलम रिफर बैरीनाग के पास पीर पंजाल के फुट फुटहिल से जो है वो सेशनाग लेक से निकलती है इसके किनारे आपको श्रीनगर मिलेगा, बूलर लेक मिलेगी, किशन गंगा रिवर जो है जिसको नीलम रिवर के नाम से भी जाना जाता है, यह largest tributory है जहेलम रिवर के बारे में, तो जहेलम जो है वो चिनाफ से मिलती है, चिनाफ 17 से मिलता है, मिथान कोड में और फिर आपको अरेवियन का जो पानी है, वो दिया गया है पाकिस्तान के अंडर, चीक है, इतनी चीज़े क्लियर है, अगली बात करते हैं, चिनाफ रिवर के बारे में, चिनाफ रिवर जो है, वो बारालाचा पास, लाहोर इस प्रती, जो पार्ट आफ जासकर रेंज है, वहां से ओरिजनेट होती ह कोई आती है, चंदरभागा से मिलके ये नदी बनती है, इसलिए इसको चंदरभागा के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है, इट फ्लो थूर दा जम्मू रीजन ऑफ जम्मू एन कश्मीर इंटू दा प्लेन ऑफ पंजाब इन पाकिस्तान, ये नदी अगर इस नदी का बात करते है, तो इनुडस वाटर टृटि के अकॉर्डिंगली चिनाव रिवर का पानी भी किसको अलोकेट किया गया है, पाकिस्तान को दिया गया है, इस पे बगली हार्ट डैम कंश्रक किया गया है और वर्ल्ड का हाइयस रेल बेट बिज भी चिनाव नदी पर ही बनाया गया इसके टोटल नम्बाई 720 किलोमीटर होगी इंडस वाटर ट्रिटी के अकॉर्डिंगली रावी नदी का पानी इंडिया को दिया गया है इस पे ररजी सागर एक मल्टी परपस प्रोजेक्ट भी काम कर रहा है इसके अलावा ऊज रिवर ऊज रिवर ये ट्रिब्यूटरी है रावी नदी की और ऊज रिवर पर ऊज रिवर प्रोजेक्ट भी काम कर रहा है जो कि रावी नदी की ट्रिब्यूटरी है कहां पे कट हुआ डिस्टिक में जमुएन कश्मीर में इसके अलावा अगर हम बात करते हैं, जैसे कि हमने बात कि कि रजीट सागर जो डैम है वो रावी नदी पर है, अब रजीट सागर डैम का पानी छोड़ा जाएगा तो वो उसकी डाउन स्ट्रीम हो गई, उसी डाउन स्ट्रीम पे एक और प्रोजेक्ट जो है वो पठान कोर पंजाब में काम कर रहा है जिसका नाम है सहापुर कांडी डैम, तो सहापुर कांडी डैम भी आपको रावी नदी के तठ पर ही मिलेगा, सतलज रिवर, सतलज रिवर को सम्टाइम रेड रिवर की नाम से भी जाना जाता है, ये भी कैलाश मांसरोवर लेक के पास राक्षस त अगर हम Indus Water Treaty के बारे में बात करते हैं तो Water of the Sattlaj are allocated to India under the Indus Water Treaty between India and Pakistan, mainly used for power generation and irrigation purpose इसके उपर coal dam और नाथपा जाकरी dam भी काम कर रहे हैं तो coal dam, नाथपा जाकरी dam और भाकड़ा नाकर dam यह तीनों के तीनों dam सतलज river पर ही गहें व्यास river, व्यास river पंचनद में से एक मातर ऐसी नदी है जो भारत से ही निकलती है कहां से रोतांग पास के पास व्यास कुंड़े से हिमाचल प्रदेश में सतलज से मिलती है, जहां पर मिलती है उसे हरी के बैराज के नाम से जाना जाता है इसकी टोटल रेंट अगर हम बात करते हैं, 460 किलो मीटर है हिमाचल प्रदेश में 256 किलो मीटर है कुलू वैली हो गया, मनाली हो गया, यह सभी आपको व्यास river के किनारे देखने को मिलेंगे अब बात हो रहे हैं इंडस water treaty के बारे में 19 September 1960 को हुई थी, इसमें कहा गया है कि इंडस river का 20% पानी भारत यूज करेगा और रिमेनिंग पानी जो है, वो कौन यूज करेगा, पाकिस्तान यूज करेगा यहां under the treaty, sign between India and Pakistan in 1960, all the water of three rivers कौन-कौन, रावी, सतलज और व्यास, मतलब eastern river जो है, इनका पानी इंडिया को दिया गया है exclusive use के लिए, बाकि जो western rivers है, इंडस, झेलम और चिनाव, इनका पानी पाकिस्तान को दिया गया है for domestic consumptions के लिए, ठीक है चले, अब यहां पे कुछ cities हम देख लेते हैं, जो है लद्दाक में, लेही जो है वो इंडस river के किनारे है और श्री नगर जो है जेलम river के किनारे है, हिमाचल प्रदेश में अगर कुलू और मनाली की बात करते हैं तो यह व्यास river के किनारे है, पंजाब में लुध्याना, जो है वो 17 river के किनारे situated है इतनी चीज़ें clear हो गई, चलो, अगली बात कर लेते हैं एक बार revision, उसके बाद सारे dams को एक बार revise कर लेंगे और फिर question देखते हैं, सतलज river, मानसरोबर, राक्षस्ताल लेक, तिबबत से, इंडस river के parallel 400 km चलती, उसके बाद भारत में सिपकीला पास से एंटर करती, भाकरा नागल प्रजेक्ट है, बात खदम व्यास river, व्यास कुन, रहतांग पास, हिमाचल प्रदेश से कुलूर मनाली, इसके किनारे हैं, यह पूरी तरीके से भारत में फिलो होने वाली river है रावी नदी, west of रहतांग पास, कुलू हिल्स, हिमाचल प्रदेश से निकलती है, इंडो पाकिस्तान के बीच में बॉर्डर भी बनाती है, पर्टिक्लर डिस्टेंस तक रावी नदी पर आपको थीन प्रोजेक्ट ररजी सागर प्रोजेक्ट देखने को मिलेगा और उज रिवर इसके ट्रिब्यूट्री है चिनाव, बारालाचपा से माचल प्रदेश से चंदरभागा कहते है, 1180 किलूमीटर की लंबाई है और चिनाव नदी जो है, वो सतलच की सबसे बड़े ट्रिब्यूट्री है जेलम, बैरिनाग, कश्मीर से फ्लो होती है, श्रीनगर बूलर लेग इसके किनारे है अब हम बात करते हैं डैम के बारे में हाला कि हमें पता है, Highest Dam इंडिया का टेहरी डैम है, जो कि उत्तराखंट पे भागी रती रिवर पर है Longest Dam इंडिया का हीरा कुन डैम है, जो कि उडिसा पे महा नदी पर है और Oldest Dam जो है, वो कलानी डैम है, जो कि तमिल नाडो में कावेरी नदी पर है लेकिन इन सबी डैम से हमें अभी मतलब नहीं है फिलाल, हमें ये देखना है कि इंडस रिवर उसके ट्रिब्यूट ट्रीज पे कौन-कौन से डैम है, तो देखिएगा, सलाल, बगलिहार और दुलहस्ती, तो ये तीनों कहां है, ये आपको तीनों मिलेंगे चिनाव रिवर प पर है, चमेरा डैम, तो चमेरा और आपका बासी डैम, इसके अलावा आपका उज डैम हो गया, ये सभी आपको रावी रिवर पे देखने को मिलेंगे, कोल डैम सतलज रिवर पर है, लारगी डैम आपको व्यास रिवर पे मिलेगा, ठीक है, नातपा जाकरी सतलज रिवर प पर मिलेंगे तो जिनको मैंने red color से किया इनसे कई बार exam में question frame हुए तो इनको आप तो basically याद रखना जब ये याद हो जाए तो black color से जो लिखा हुआ है फिर बाद में वो याद करना चीक है this is the question of the day in the end of its mountain journey at a talk Indus river is joined by which river from Afghanistan? Indus river में a talk में कौन सी river आके मिलती है ये चार नदियां है इन में से जो भी सही है आप answer हमको comment section में देंगे so thank you so much हम मिलेंगे next session में अगली river system के साथ तब तक take care साथी साथ SSC General Science का course भी individual available है पर्चम के application में आप उससे देख सकते हैं